चलिएगा, पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद, याद रखिएगा खाली जगह में उल्लेखित है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद में उल्लेखित है कि राष्ट्रपति एंग्लो इंडिया समुदाय के दो सदस्य जो होते हैं सदस्यों को लोकसभा के नाम निर्देशित कर सकते हैं। राष्ट्रपति जो है दो नाम निर्देशित कर सकते हैं एंग्लो इंडिया का, याद रखिएगा दो लोकसभा में, याद रखेंगे। यदि समुदाय का प्रतिनिधित्व पर्याप्त ना हो तब, समझ जाइए तो किस अनुच्छेद में इसकी चर्चा है, तो याद रखिएगा अनुच्छेद आप याद रखिएगा 331 में, ठीक है, क्लियर। इसमें कोई ज़्यादा डिटेल नहीं है। तो राष्ट्रपति कितने लोकसभा में करते हैं, दो, इतना याद रखिएगा एक्स्ट्रा, क्योंकि इसी पर आधारित ये क्वेश्चन है। तो अनुच्छेद 331 याद रखेंगे। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। दूसरा प्रश्न है मेरे दोस्त, में से किस वर्ष, याद रखिएगा आप, निम्नलिखित में से किस वर्ष या वर्ष में राष्ट्रीय जूट नीति का सूत्रीकरण किया गया था? बताइएगा निम्नलिखित में से किस वर्ष में राष्ट्रीय जूट नीति का सूत्रीकरण किया गया था? इसका उद्देश्य जो है उत्पादकता में वृद्धि, याद रखिएगा उत्पादकता में वृद्धि, गुणवत्ता में सुधार, जूट किसानों को अच्छी कीमत सुनिश्चित करना और प्रति हेक्टेयर उपज में वृद्धि करना था। बताइएगा किस वर्ष, है ना, वर्ष इसका बताना है, तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा 2005 में, ठीक है। तो 2005 में याद रखिएगा पटसन या जूट नीति 2005 के तहत ये घोषणा की गई थी, याद रखिएगा यही था। तो अगर आपसे पूछेगा कि जूट नीति कौन सी, तो 2005। बस इस क्वेश्चन को घुमाकर एक कन्फ्यूजन पैदा किया था, लेकिन कुछ ऐसा नहीं था। बस यहाँ पे जैसे ही जूट नीति या पटसन नीति आती तो 2005 याद रखते। इसी अधिनियम द्वारा ये जो है वृद्धि, गुणवत्ता, उत्पादकता, सुधार, ये सब जो किसानों के लिए, जूट किसानों के लिए अच्छी कीमत, ये सब सुनिश्चित कराना कौन सा अधिनियम था, 2005। बात खत्म। समझ में आ रहा है ना मेरी बात? यही था, बस क्वेश्चन को लंबा करके डराने की कोशिश करता है, बस डरिएगा नहीं, ठीक है। इस अधिनियम को अगर आप जानते हैं तो क्या गलत करते? नहीं करते। जैसे ही जूट की नीति आई 2005 याद रखिए, आपसे क्लियर हो गया, आपसे दिक्कत नहीं होगी ना। चलेंगे आगे। पार्टी में या देखिए, पार्टी में जो गुब्बारे फुलाने के लिए निम्नलिखित में से किस अक्रिय गैस का उपयोग किया जाता है? आप लोग पार्टी करते होंगे या कोई बर्थडे पार्टी या शादी पार्टी जो भी करते हैं, उसमें गुब्बारे फुलाते हैं, फुलाए जाते हैं, उसमें बताइएगा कौन सी अक्रिय गैस का उपयोग करते हैं, कौन सा ऐसा गैस है जिसका उपयोग हम लोग करते हैं, ये बताइएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हीलियम का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं मेरे दोस्त? हीलियम का प्रयोग करते हैं, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि यह हल्की होती है तथा वायुयानों के टायरों में भी हीलियम गैस भरी जाती है। तो आपसे अगर पूछेगा कि हीलियम और कहाँ इस्तेमाल करते हैं, तो वायुयान जो होता है ना जहाज, उसके टायरों में भी हीलियम भरते हैं क्योंकि हल्का होता है, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कि शादी या पार्टी में आप जो गुब्बारे फुलाए जाते हैं उसमें कौन सी गैस होती है, तो हीलियम गैस होती है, ये ध्यान रखिएगा। चलेंगे आगे की ओर।
आगे चलते हैं, चौथे प्रश्न की ओर चलते हैं। चौथा प्रश्न है कि प्रथम राष्ट्रमंडल, याद रखिएगा, प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन इनमें से किस वर्ष में किया गया था? तो अगर पूछे कि प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जो है इनमें, इसमें से किस वर्ष किया गया था, बता सकते हैं। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी 1930 में किया गया था। अगर आपसे पूछते हैं प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जो है इनमें से किस वर्ष में किया गया था, तो 1930 में किया गया था, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तीस वर्ष तीस में किया गया था। कहाँ भाई? तो ब्रिटेन में। याद रखिएगा ब्रिटेन, ब्रिटेन के द्वारा कहिए किया गया था, तो 1930 में। कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा, है ना। आगे चलेंगे। आगे सवाल बनता है कि निम्नलिखित में से किस महासागर का सबसे गहरा बिंदु जावा गर्त है? तो बताइएगा, कल ही मैंने सवाल पूछा था महासागर का बात, तो बहुत लोगों ने अच्छा जवाब दिया, बहुत ही सटीक जवाब दिए, बहुत अच्छा लगा। इसी पर आधारित एक सवाल आ गया है, बताइएगा निम्नलिखित में से किस महासागर का सबसे गहरा बिंदु जावा गर्त है? बताइएगा, उसका नाम बताइएगा। पांचवा प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर याद रखिएगा सी होगा, हिंद महासागर। ठीक है, हिंद महासागर क्या होगा? तो हिंद महासागर होगा। तो याद रखिएगा कैसे जावा गर्त जो है जिसमें, जिसे वर्तमान में सुंडा, याद रखिएगा जिसे, याद रखिएगा जिसे वर्तमान में क्या कहते हैं, सुंडा, सुंडा गर्त कहते हैं, याद रखिएगा। क्या कहते हैं? गर्त कहेंगे, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे कि जावा को एक और नाम से जानते हैं, उसका नाम क्या है, तो सुंडा गर्त है, जो कि हिंद महासागर का ये सबसे गहरा बिंदु माना जाता है, याद रखिएगा। कोई दिक्कत नहीं ना? हम्म, और बता सकते हैं? हम्म, और क्या हो सकता है, आप अच्छे से जवाब दे सकते हैं। अगर इसकी गहराई की अगर बात करते हैं, याद रखिएगा ये भी हिंद महासागर के उत्तरी में है, याद रखिएगा, ऐसा भी नहीं कि और जगह पे, उत्तरी भाग में, याद रखिएगा। ठीक है, हिंद महासागर के उत्तरी भाग में स्थित है, याद रखिएगा। इसकी अगर मीटर पूछे, अगर इसकी मीटर अगर पूछते हैं आपसे कि कितना मीटर में मतलब गहरा है, तो याद रखिएगा इसका जो है 8152 है, याद रखिएगा। क्लियर? आगे चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलेंगे, छठे प्रश्न की ओर चलेंगे मेरे दोस्त। जो भी अभी पुराना video देख रहे हैं हमारा, जो कि प्रीवियस ईयर का, जो कि या करंट अफेयर का जो video मैंने बहुत पहले बनाया है, उसमें थोड़ी सी क्या है कि शुरुआत जब किया था तो बहुत सारे गलतियाँ होती है, अभी भी गलती होती है, लेकिन अब जो है, अब करंट अफेयर आप देखिए उसमें मेरी आवाज़ बहुत अच्छी होगी। चलिएगा आगे सवाल है, छठा प्रश्न है कि भारतीय संविधान के, याद रखिएगा, के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार देश के नागरिकों को प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण का अधिकार प्राप्त है? अगर मेरा video अनुच्छेद का देखे होंगे मेरा दोस्त, तो आप जानते हैं कि आपका इससे ज़्यादा नहीं आएगा और इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं मिलेगा, याद रखिएगा। अगर पढ़े होंगे तो इसका टिक आउट आप कर सकते हैं आराम से। तो बताइए क्या होगा इसका? अगर प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की अगर बात करेगा संरक्षण का, तो कौन सा अनुच्छेद के तहत है बताइएगा, है ना। इसे देखते ही आपको जवाब दे देना चाहिए था, कैसे? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 21 में। किसमें? तो अनुच्छेद 21 में इसका है मौलिक अधिकार के अनुच्छेद 21 में इसकी चर्चा है। याद रखिएगा कि व्यक्ति का प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान किया गया है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, सातवां प्रश्न, सातवां प्रश्न है कि भारत सरकार की जो है आयुष्मान भारत योजना, याद रखेंगे, योजना के तहत एक परिवार को मिलने वाले वार्षिक स्वास्थ्य कवर की राशि कितनी है। इस पर भी करवा दूंगा, योजना आयोग पे जल्द ही करवा दूंगा और हो सकता है कल या परसों तक करवा दूं, टेंशन ना लेंगे क्योंकि जरूरी है। आज करेंसी का जरूरी था, मैंने करवा दिया, संसद का जरूरी था, मैंने करवा दिया, तो इसी तरह करवाऊंगा। भारत की अगर बात करेंगे तो याद रखिएगा योजना आयोग के तहत याद रखिएगा एक परिवार को मिलने वाले वार्षिक स्वास्थ्य कवर की राशि कितनी है। अब बताइए कितनी है ये बताइए। तो याद रखिएगा इसमें देखिए इसका क्लियर नहीं किया हुआ है मेरे दोस्त, इसके अगर इस बुक के अनुसार चले तो पाँच लाख है, ठीक है, इस बुक के अनुसार चले तो पाँच लाख है। कहीं कहीं क्या है कि इसको बढ़ा दिया गया है, कहीं कहीं इसे कम कर दिया गया है। तो इसका आंकड़ा आपको अपने नेट के अनुसार, उसके साइट के अनुसार आपको पता करना होगा, क्योंकि अगर जब एग्जाम देने जाइए तो उससे पहले इस आंकड़े को मैं बता दूंगा ऐसे, लेकिन आप पता करके जाइएगा, क्योंकि इस आंकड़े को देगा ऐसे नहीं, अगर दे भी दिया तो पता करके जाएंगे, है ना। लेकिन यहाँ खान सर के बुक के हिसाब से अगर देखा जाए तो पाँच लाख है, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप किसे मानना चाहते हैं आप मान सकते हैं। चलेंगे केरल में मनाए जाने वाला ओनम नामक भारतीय त्यौहार जो है कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो याद रखिएगा ये दस दिनों तक मनाया जाता है। ओनम जो त्यौहार है वो केरल का है, आप जानते हैं। इसमें नो बोटिंग भी होता है, याद रखिएगा। नो बोटिंग का रेस को भी ओनम फेस्टिवल में ऐड किया जाता है क्योंकि दस दिन तक होता है, ठीक है। और दूसरी बात है कि इसमें जो है आपको ओनम में हर घर में, प्रत्येक घर में खीर बनाई जाती है। खीर अगर, खीर एक तरह से परंपरा है बनाना, तो सभी घर में बनते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। मतलब मानना है ना कि खीर जब खौलता है, उबलता है, तो समझिए शुभ माना जाता है, ठीक है, यही मान्यता है। चलेंगे आगे, चलेंगे नौवां प्रश्न की ओर चलेंगे। नौवां प्रश्न क्या बोलता है मेरे दोस्त कि बनारस में, याद रखिएगा, बनारस में इनमें से किस राजा को सत्रह सौ इक्यासी में वारेन हेस्टिंग द्वारा गिरफ्तार किया गया था? मतलब सत्रह सौ इक्यासी, सेवेंटी एटी वन में वारेन हेस्टिंग द्वारा गिरफ्तार किया गया था। तो किसके द्वारा बनारस में जो है इनमें से किस राजा को सत्रह सौ इक्यासी में वारेन हेस्टिंग द्वारा गिरफ्तार किया गया था? बताएंगे। नौवां प्रश्न के जवाब देंगे तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा चैत सिंह द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। तो किसके द्वारा? तो चैत सिंह द्वारा किया गया था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आगे चलेंगे। आगे प्रश्न है कि आगे प्रश्न है कि नवंबर 2020 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, याद रखिएगा, इनमें से किस राज्य में शांति की प्रतिमा या का अनावरण किया, बताइएगा। तो आप समझ गए कि अगर पूछे आपसे कि अगर पूछे कि कहाँ किया गया है शांति प्रतिमा, तो याद रखिएगा राजस्थान में किया गया है सोलह नवंबर 2020 को, ठीक है। एक सौ इक्यावन इंच की अष्टधातु निर्मित की गई है। एक तरह से जयंती का समारोह था उस समय, किनका? तो विजय वल्लभ सूरी सर्व महाराज का। किनका? तो याद रखिएगा वल्लभ, बल्लभ महाराज का एक तरह से याद रखिएगा, बल्लभ सूर, याद रखिएगा सूरी सवर, ठीक है, याद रखिएगा यही नाम है उनका। महाराज की मूर्ति का अनावरण किया गया है, वो भी राजस्थान में। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, चलते हैं आगे। ग्यारहवें प्रश्न की अगर बात करते हैं, ग्यारहवें प्रश्न की अगर बात करें, जब रक्त प्रवाह में, याद रखिएगा, जब रक्त प्रवाह में कैल्शियम की मात्रा अधिक हो जाती है, जब रक्त की प्रवाह जब होती है तो कैल्शियम की मात्रा अधिक हो जाती है, तो मनुष्यों में निम्नलिखित में से किस ग्रंथि द्वारा कैल्सीटोनिन हार्मोन्स का स्रावित होता है? बताइएगा, किस ग्रंथि द्वारा जो है कैल्सीटोनिन हार्मोन्स का स्रावित होता है, कौन सा बताइएगा, उस हार्मोन्स का नाम, उस ग्रंथि का नाम बताइए जिससे कैल्सीटोनिन हार्मोन स्रावित होता है, निकलता है, ये बताइएगा। जब रक्त का प्रवाह में कैल्शियम की मात्रा अधिक हो जाती है तब बताइएगा, तो कौन सी ग्रंथि है उसका नाम बताइए, तो उसका नाम है थोरक, थोराइड। याद रखिएगा थोराइड। तो याद रखिएगा थोराइड की अगर मात्रा अधिक हो जाए, याद रखिएगा मतलब रक्त के प्रवाह में कैल्शियम की मात्रा जब अधिक हो जाती है ना, तो याद रखिएगा मनुष्य में निम्नलिखित में से याद रखिएगा क्या होता है, थोराइड ग्रंथि द्वारा कैल्सीटोनिन हार्मोन्स का स्रवण होने लगता है, स्रवित होने लगता है, याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर हो गए, इसमें कोई दिक्कत नहीं। रिपीट करके भी कर रहा हूँ मेरे दोस्त कि आपको बार बार सुन के याद हो जाए कि अगला क्वेश्चन अगर आए तो आप तो सोल्व कर सकें। ठीक है, चलिएगा आगे। निम्नलिखित में से किस वर्ष में, याद रखिएगा निम्नलिखित में से किस वर्ष में गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे? याद रखिएगा निम्नलिखित में से किस वर्ष में गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे, बताइएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे 1931 में किया गया था। ये जस्ट मैंने प्रीवियस ईयर में आज का 12 बजे का मैंने पढ़ाया था, 2000 का जब प्रीवियस ईयर जो करवाया है उसमें अगर आप पढ़े होंगे तो ये आप जानते होंगे कि गांधी इरविन के समझौता के बारे में ये प्रश्न पूछा था, पूछा था कि नहीं ये बताइएगा। तो पूछा था और ये 1931 में हुआ था गांधी इरविन समझौता। ठीक है, उसमें लेकिन क्वेश्चन अलग था, डेट ही नहीं पूछा था, डेट दिया हुआ था, डेट दिया हुआ था, लेकिन उसमें क्या था कि गांधी इरविन जो था ना, इसमें था कि गांधी जी के साथ किन की समझौता हुई थी, सविनय अवज्ञा आंदोलन को प्रकाष्ठा कर, जब प्रकाष्ठा के ऊपर था सविनय अवज्ञा आंदोलन जब पावरफुल हो गया था, उसे शांत करने के लिए इरविन जो लॉर्ड इरविन था वो समझौता के लिए माना था। तो कौन सा, तो 1931 के गांधी इरविन समझौता हुआ था इसी के रूप में। ठीक है, समझ गए। तो यही था क्वेश्चन उस समय, कौन, 2000 ईस्वी का प्रीवियस ईयर में, समझ गए। तो इसी चीज को सिर्फ घुमाता है मेरे दोस्त, कहाँ से देगा क्वेश्चन, है ना। तेरहवें प्रश्न की ओर चलेंगे। निम्नलिखित में से याद रखिएगा जो है शख्सियत शख्सियतों में से किसे भारत के पिछड़े वर्गों और जातियों के प्रवक्ता के रूप में वर्णित किया गया, किया जा सकता है? मतलब कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिनके शख्सियतों में किस भारत के पिछड़े वर्गों और जातियों के प्रवक्ता के रूप में वर्णित किया जाता है? तो जैसे ही प्रवक्ता की बात आ जाती है तो हम लोग बिना सोचे विचारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कर जाते हैं, क्योंकि पिछड़े वर्ग और जातियों के प्रवक्ता के रूप में भीमराव अंबेडकर को जो है महत्व दिया जाता है, क्योंकि ये समझिए सभी के लिए वो लड़े थे। याद रखिएगा। कोशिश करता हूँ मेरे दोस्त क्या स्पीड कर दूँ, है ना, क्योंकि बहुत लंबा चला जाता है, कल बहुत ज़्यादा चला जाता है। चलिए बाद में डिटेल दिया जाएगा, है ना। तो चलिए, अंचत शरत कमल एक भारतीय पेशेवर हैं, कौन से खिलाड़ी हैं? तो याद रखिएगा टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, याद रखिएगा। तो अंचत शरत कमल जो है ये तमिलनाडु के हैं, याद रखिएगा। आगे की ओर चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं, आगे पंद्रहवां प्रश्न की ओर चलते हैं। इंडियन प्रीमियर लीग मैच में दो मेडन ओवर की गेंदबाजी करने वाला, याद रखिएगा, प्रथम गेंदबाज निम्नलिखित में कौन है? कौन ऐसे प्रथम गेंदबाज हैं जो कि इंडियन प्रीमियर लीग मतलब आईपीएल मैच में मेडन ओवर की गेंदबाजी की, दो ओवर मेडन प्रथम गेंदबाज निम्नलिखित में से कौन बन गए, ये बताइएगा। तो याद रखिएगा इनका नाम मोहम्मद सिराज है, याद रखेंगे। तो मोहम्मद सिराज का नाम आता है दो ओवर मेडन देने का। चलिएगा आगे चलते हैं, आगे सोलहवां प्रश्न की ओर चलते हैं। सोलहवां प्रश्न है कि शहीदी, शहीदी सभा जो है त्यौहार निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा मनाया जाता है? तो शहीदी जो त्यौहार है वो बताएगा निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा मनाया जाता है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए पंजाब द्वारा मनाया जाता है, याद रखिएगा। यह भी 26 से 28 दिसंबर को मनाई जाती है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, सत्रहवां प्रश्न है, बाणभट्ट ने राजा, याद रखिए राजा की जीवनी लिखी। कौन से राजा की जीवनी लिखी है बाणभट्ट ने, बताइएगा। जीवनी लिखी तो बाणभट्ट ने कौन किसके समय में, ये बताइएगा कौन से किस राजा पे। तो याद रखिएगा बाणभट्ट की बात करते हैं तो हर्षवर्धन को याद करेंगे। तो बाट-, बाणभट्ट ने, बाणभट्ट ने राजा हर्षवर्धन की जीवनी लिखी, याद रखिएगा। ठीक है, बाणभट्ट ने किसकी जीवनी लिखी? तो हर्षवर्धन की जीवनी लिखी, क्योंकि इनके दरबार में ही बाणभट्ट रहते थे, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा, हर्षचरिता नाम ही था, ठीक है, याद हो गया, हर्षचरिता नाम ही है किताब का, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, निम्नलिखित में से कौन grand parents bag of stories की लेखिका हैं? बताइएगा निम्नलिखित में से कौन grand parents bag of stories की लेखिका हैं, बताइएगा। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कौन है ये बताइएगा। तो अठारहवां प्रश्न का जो जवाब दे रहे हैं याद रखिएगा उनका नाम क्या है बता सकते हैं? तो याद रखिएगा उनका नाम ऑप्शन नंबर डी है, याद रखिएगा सुधा मूर्ति। उन्नीसवें प्रश्न की ओर चलेंगे। उन्नीसवां प्रश्न है, भारत में किन निर्जन द्वीप, याद रखिएगा भारत में किस निर्जन द्वीप में एक पक्षी अभ्यारण्य स्थित है? बताइए, निर्जन द्वीप है उसमें कौन कौन सा ऐसा अभ्यारण्य है बताइएगा, पक्षी अभ्यारण्य स्थित है बताइएगा, एक पक्षी अभ्यारण्य स्थित है उसका नाम बताइए। तो याद रखिएगा उसका नाम आप याद रख सकते हैं, वो जो है आपका लक्षद्वीप में है, याद रखेंगे। कहाँ बताइएगा? तो अरब सागर के लक्षद्वीप जो केंद्र शासित प्रदेश है ना, वहाँ पे एक पिट्टी द्वीप है। कौन है? पिट्टी द्वीप, उसे कहते हैं, याद रखिएगा। तो ये कहाँ है? लक्षद्वीप है। आगे चलें, बीसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। निम्नलिखित में से याद रखिए, निम्नलिखित में से किस वस्तुकार को याद रखिएगा ब्रिटिश काल के दौरान नई दिल्ली के मुख्य भागों में मुख्य भागों में इमारतों की योजना बनाने और उन्हें डिजाइन करने का श्रेय दिया जाता है? कौन से ऐसे हैं बताइएगा वस्तुकार, नाम बताइएगा उनका, जो कि ब्रिटिश काल के दौरान जो है नई दिल्ली के मुख्य भागों में इमारतों का आयोजन योजना बनाने और डिजाइन करने का श्रेय दिया जाता है, उनका नाम आता है। तो उनका नाम बहुत ही सटीक रूप से आप जानते हैं, एडविन लुटियंस का नाम आता है, याद रखिएगा। क्या नाम है? तो एडविन लुटियंस का नाम आता है, याद रखिएगा, लुटियंस नाम है उनका, याद रखेंगे। तो बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप जो है यूनेस्को यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है, जिसमें मुख्य रूप से हिंदू भगवान शिव को समर्पित गुफा मंदिर का संग्रह है। कौन सा ऐसा द्वीप है जिसमें यूनेस्को द्वारा जो है विश्व धरोहर स्थल है माना जाता है, अपनाया गया है, जो मुख्य रूप से हिंदू भगवान शिव की समर्पित गुफा मंदिर का संग्रह है, वो कौन है ये बताइएगा। तो याद रखिएगा एलिफेंट द्वीप है, याद रखेंगे। क्या है? तो एलिफेंट द्वीप है, याद रखेंगे। ठीक है, एलिफेंट द्वीप है, याद रखिएगा, जो कि आपको ये मुंबई में पड़ता है, याद रखिएगा, मुंबई में पड़ता है, याद रखिएगा। कहाँ पड़ता है? तो मुंबई में पड़ता है, याद रखिएगा। ये बारह किलोमीटर दूर समुद्र से, समुद्र में स्थित है, बारह किलोमीटर, बारह किलोमीटर, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। ठीक है, अगर पूछा जाए कि एलिफेंट ये है यूनेस्को द्वारा कब अपनाया गया, तो याद रखिएगा 1987 में अपनाया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चलिएगा, शामिल किया गया था यूनेस्को में। चलेंगे आगे की ओर, बाईसवां प्रश्न की ओर चलेंगे। बाईसवां प्रश्न की अगर बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा समुद्रीय, याद रखिएगा, कौन से समुद्रीय बंदरगाह हिंद महासागर में स्थित नहीं है? तो इसमें से चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपको जो है बताना है जिसमें हिंद महासागर में स्थित नहीं है, तो उसके लिए आपको तीन ऑप्शन में से एक ऑप्शन को छांटना होगा। तो याद रखिएगा उसका आंसर आप जानते हैं, मनीला पश्चिम प्रशांत में स्थित है। तो मनीला जो है फिलीपींस, ये जो है पश्चिमी प्रशांत में, प्रशांत महासागर में है, याद रखिएगा। तो प्रा से प्रशांत समझ जाइएगा। और सब जकार्ता इंडोनेशिया हिंद महासागर में है। चेन्नई भारत, भारत का जो है आपका हिंद महासागर में है, भारत है तो हिंद महासागर में है। मेलबोर्न याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया में है, याद रखिएगा, जो कि हिंद महासागर का एक तरह से क्या है, स्थित है, याद रखेंगे। देखिए मनीला फिलीपींस जो है ये प्रशांत महासागर का हिस्सा है, याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर। चलते हैं आगे। आगे सवाल है तेईसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं, अगर तेईसवां प्रश्न की बात करें तो इसरो, इसरो पे मैं बता चुका हूँ video, ठीक है। इसरो का प्रस्तावित जो है शुक्रयान, देखिए शुक्रयान मिशन कौन से ग्रह के अध्ययन के लिए है? तो शुक्रयान जैसे ही नाम आता है उसमें आप जानते हैं शुक्र की बात की जाती है, है ना। तो शुक्र ग्रह की जानकारी मिलती है। ऑप्शन नंबर सी जो है सही है, याद रखिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ जाए, है ना। इसे 2024 में लॉन्च करने वाले हैं, अभी हुआ नहीं है। 2024 आगामी जो मैंने इसरो के बारे में पढ़ा था ना उसी का है, तो आगामी लॉन्च होने वाला है, याद रखिएगा 2024 में होगा लॉन्च शुक्र, शुक्रयान, याद रखिएगा 2024 में। चलिए ठीक है, चलते हैं आगे। आगे चलते हैं चौबीसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं, चौबीसवां प्रश्न की, तो ओलंपिक रिंग पहली बार सार्वजनिक रूप से खाली जगह में प्रस्तुत किया गए थे, मतलब किया गया या किया गए थे या किए गए थे, याद रखिएगा। तो ओलंपिक रिंग पहली बार सार्वजनिक रूप से कब किया गया था ये बताइएगा, मतलब संपूर्ण रूप से कब से होने लगा, तो याद रखिएगा ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ द्वारा जो जो है स्वीकार किया गया था, ये कब किया, तो 1913 में किया गया था, याद रखिएगा। कब किया गया, तो एक तरह से 1913 में किया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, ओलंपिक संघ द्वारा जो है ओलंपिक की पांच रिंगों को सार्वजनिक रूप से अगर देखा जाए तो 1913 में जो है क्या किया गया था, प्रस्तुत कर दिया गया था, याद रखिएगा। चलेंगे आगे की ओर चलेंगे। आगे सवाल है पच्चीसवां, स्कार्फ टाइप, याद रखिएगा स्कार्फ टाइप, टाइप्स याद रखिएगा। टाइप्स रोग एक प्रकार के, के बताइएगा के कारण होता है, किस कारण होता है ये बताइएगा, मतलब किससे हो जाता है ये बताइएगा। तो इसका आंसर का जवाब आप दे सकते हैं। आप जानते हैं जैसे ही टाइप्स, टाइप्स की बात करें तो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया मतलब जीवाणु। टाइफाइड क्या होता है, टाइफ, टाइफाइड क्या है, बीमारी है वो, लेकिन बैक्टीरिया से होता है, जीवाणु से होता है टाइफाइड होता है ना, तो वही टाइफस ऐसे याद रख सकते हैं। तो स्कार्व टाइफ, टाइफ वही है समझिए, रोग है एक प्रकार का, तो क्या है बैक्टीरिया याद रखिएगा। जैसे टाइफाइड बैक्टीरिया लगा देते क्लियर हो जाता, आपका सही आंसर होगा अगर लगाए होंगे तो। तेज बुखार आ जाता है, सांस लेना कठिन हो जाता है, इसमें यह है टाइफ। ठीक है, आगे चलते हैं, इसका चलते हैं आगे, यहाँ चलते हैं। मुगल का नहीं देखें तो देख लीजिएगा, वो video मैं बता चुका हूँ हर ढंग से, स्मॉल बिग महामेरा तो सब।
अकबर के दरबार में याद रखिएगा नवरत्नों में शामिल महेश दास निम्न में से किस नाम से लोकप्रिय हैं? लीजिए इस क्वेश्चन को कैसे घुमा दिया। अब महेश दास किनका नाम है आप नहीं जानते, आप कहानियों में भी बहुत बार सुने होंगे, अकबर बीरबल की कहानी सुनिए, जो सुनना है तो आप बहुत बार इनका नाम सुने होंगे। तो इनका नाम आप जैसे ही मैंने तो बोल दिया अकबर बीरबल तो बीरबल। महेश दास किनका नाम है तो बीरबल का नाम। चलिएगा सत्ताईसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं तो अल्फ्रेड नोबेल, याद रखिएगा अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में आर्थिक विज्ञान में 2020 का याद रखिएगा स्वेरिजेस, याद रखिएगा स्वेरिजेस रिक्स बैंक, याद रखिएगा स्वेरिजेस रिक्स बैंक पुरस्कार संयुक्त रूप से याद रखिएगा प्रदान किया गया था। होगा इसका आंसर का जवाब देंगे, आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो याद रखिएगा इसका जवाब है option number A Paul R Milgrom और रॉबर्ट विल्सन ने प्रदान किया गया था, याद रखिएगा। अट्ठाईसवें प्रश्न की अगर बात करते हैं तो अट्ठाईसवें प्रश्न में बात करते हैं तो अट्ठाईसवां प्रश्न है कि इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया 2019 और 20 ने खाली जगह के बीच विचार के विचार को एक सार्वजनिक हित के रूप में पेश किया, ठीक है, सार्वजनिक हित के रूप में पेश किया, जिसे अधिक उपयोग के साथ जो है अधिक उपयोग के साथ बढ़ाया जा सकता है। तो बताइएगा अधिक, उम, जो है बढ़ाया जा सकता है, तो इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया 2019 और 20 के विचार पर किसके किस रूप में या किस तरह के ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है, बताइएगा। तो आप अच्छे से जवाब दे सकते हैं कि विश्वास है ना, तो विश्वास के विचार को एक सार्वजनिक हित के रूप में पेश किया था, याद रखिएगा, ठीक है, विश्वास याद रखेंगे। उनतीसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं तो मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, याद रखिएगा शाह आलम द्वितीय ने याद रखिएगा किस वर्ष में बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को अनुदान स्वरूप देने का फरमान जारी किया था। लीजिए ये क्वेश्चन दोबारा आ गया, बताइएगा। तो अनुदान देने का जो है फरमान जारी किया था, बताइएगा कब। ये डेट बहुत अच्छा है और आप अच्छे से जवाब दे सकते हैं, एक बार पढ़ा चुका हूँ। तो देखिएगा, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा क्या है ना कि पैंसठ है, ठीक है, पैंसठ है, ठीक है, सत्रह सौ पैंसठ है। यहाँ पे अगर चौंसठ होता, सत्रह सौ चौंसठ, तो चौंसठ लगा देते, ठीक है, चौंसठ ठीक आउट कर देते, क्योंकि सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था, उस समय एक तरह से हार गया था, तो उसी तरह में क्या बोलते हैं कि फ-, फरमान जो है जारी कर दिया था देने के लिए कि अब हार रहे हैं तो क्या कर सकते हैं, है ना। तो ये दे दिया था, लेकिन यहाँ पे अगर सत्रह सौ चौंसठ आता तो सत्रह सौ चौंसठ लगाते, यहाँ पे नहीं है तो सत्रह सौ पैंसठ लगा देंगे, ओके, दिक्कत नहीं है। देखिए सत्रह सौ चौंसठ देगा, याद रखिएगा। तीसवां प्रश्न की अगर बात करें, निम्नलिखित में से कौन एक पेशेवर याद रखिएगा बिलियर्ड्स खिलाड़ी है? तो बताइएगा बिलियर्ड्स खिलाड़ी कौन है, ये बताइएगा। इस ऑप्शन के अनुसार आप जवाब दे सकते हैं। तो आप जानते हैं पंकज आडवाणी है, याद रखिएगा। तो बिलियर्ड्स खिलाड़ी कौन है? तो पंकज आडवाणी है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। आठ बार एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीत चुके हैं, आठ बार, याद रखिएगा।
ठीक है, चलिए आगे। आगे सवाल बनता है, इकतीसवां प्रश्न की ओर चलते हैं। इकतीसवां प्रश्न है कि यदि प्रकाश एक दूसरे के सामने रखे गए दो दर्पणों से परिवर्तित हो तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे? तो बताइएगा कितने प्रतिबिंब बनेंगे, ये बताएँगे। तो याद रखिएगा इसका आंसर आप बहुत अच्छे से दे सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी अनंत। क्या? तो अनंत होगा, याद रखिएगा। चलिएगा आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। आगे बत्तीसवां प्रश्न है कि मोहनजोदड़ो में मिले महास्नानागार को याद रखिएगा खाली जगह है की परत चढ़ाकर जलरोधी बनाया गया था। तो कौन से ऐसे परत था जो चढ़ा के जलरोधी मतलब रोकने के लिए बनाया गया था, बताइएगा। रोधी कह सकते हैं, मतलब शुद्ध भी बनाया गया था, हर ढंग से मतलब बहुत ही सटीक रूप से बनाया गया था, ये पूछ रहा है, रोधी बनाया गया था। तो याद रखिएगा बत्तीसवां प्रश्न की अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर सी प्राकृतिक चारकोल से बनाया गया था, याद रखिएगा। तो प्राकृतिक चारकोल से जो है महान जो है मोहनजोदड़ो का एक विशाल स्नानागार का जो है किया गया था, प्राकृतिक चारकोल की परत चढ़ाई गई थी, याद रखिएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा ये जो है मोहनजोदड़ो में मिला था, मोहनजोदड़ो में महा महान स्नानागार, याद रखिएगा, ये तो आप जानते हैं, है ना, एक विशाल स्नानागार के रूप में बना, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा तैंतीसवां प्रश्न की अगर बात करें, भीमा देवी, भीमा देवी की समर्पित प्राचीन मंदिर कहाँ स्थित है? तो भीमा देवी की अगर पूछे कि समर्पित प्राचीन मंदिर कहाँ स्थित है तो आप अच्छे से जवाब दे सकते हैं। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर याद रखिएगा डी होगा, पिंजौर हरियाणा में है, याद रखिएगा। भीमा देवी की अगर बात करेंगे तो पंजाब याद रखिएगा, पंजाब मतलब सॉरी हरियाणा पिंजौर को याद रखेंगे, पिंजौर हरियाणा में है, याद रखिएगा। चलेंगे आगे, चौंतीसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं तो अधिवृक्क ग्रंथियां मानव शरीर के किस अंग में स्थित है? तो अधिवृक्क जो होता है किडनी को कहते हैं, अधिवृक्क मतलब किडनी। तो बताइएगा अधिवृक्क ग्रंथियां मानव शरीर के किस अंग में स्थित है होती है, ये बताइएगा। तो याद रखिएगा चौंतीसवां प्रश्न का वृक्क, अधिवृक्क वृक्क मतलब किडनी, किडनी में होगा, गुर्दा में होता है, याद रखिएगा। तो किडनी में होता है, याद रखिएगा, किडनी को ही कहते हैं वृक्क, याद रखिएगा। तो अधिवृक्क ग्रंथि मानव शरीर के किस अंग में होगा? तो याद रखिएगा वो होगा किडनी में, याद रखेंगे। चलिए पैंतीसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं तो भारत के किस राज्य में मणिक, याद रखिए मणिक वंश का शासन था? मणिक वंश का शासन था, कौन सा राज्य में था ये बताइएगा। आपका पैंतीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए त्रिपुरा में था। अगर आपसे पूछे कि मणिक वंश का शासन कहाँ था तो त्रिपुरा में था, याद रखिएगा। तो वीर चंद्र मणिक नाम था, क्या नाम था? तो वीर चंद्र मणिक नाम था, याद रखिएगा। वंश का शासन जो है चलता था कहाँ, कौन से राज्य में? तो त्रिपुरा में, याद रखेंगे। चलेंगे आगे की ओर। छत्तीसवां प्रश्न की बात करें, विभिन्न देशों को वर्गीकृत करने में विश्व बैंक द्वारा उपयोग किए जाने वाला याद रखिएगा मुख्य मापदंड निम्नलिखित में से कौन है?
जो बताइएगा मुख्य मापदंड जो है बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा है, बताएंगे। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो याद रखिएगा उसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा प्रति व्यक्ति आय। क्या बताइएगा? प्रति व्यक्ति आय बताइएगा, यह ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछे सैंतीसवां प्रश्न कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है भारतीय संसद में मंत्रिपरिषद की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों का वर्णन करता है, तो ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जो कि संसद में मंत्रिपरिषद के मंत्रिपरिषद का जो भूमिका होता है, जिम्मेदारी का वर्णन करता है, कौन सा अनुच्छेद? तो इसका आंसर का जवाब दीजिए ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा अनुच्छेद 74। अनुच्छेद 74 इसका वर्णन करता है, ये ध्यान रखिएगा। तो अनुच्छेद 74 करता है, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलते हैं अड़तीसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं तो अड़तीसवां प्रश्न है कि राज्यों की परिषद मतलब राज्यसभा में कामकाज की प्रक्रिया और आचरण के किस नियम के तहत राज्यसभा के सभापति उपसभापति के पैनल में छह सदस्यों को नामित करते हैं, जिनमें से एक सभापति और उपसभापति दोनों की अनुमति याद रखिएगा में सदन की अध्यक्षता करते हैं, सदन की अध्यक्षता करते हैं। तो कौन करते हैं ये बताइएगा। अड़तीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा तो ऑप्शन नंबर बी नियम याद रखिएगा आठ। कौन सा नियम आठ याद रखिएगा। तो आठ की जगह पे यहाँ पे नियम कितने होते थे? आठ होते थे, याद रखिएगा। अनुच्छेद कितने में इसकी चर्चा है तो रखिएगा, अनुच्छेद अगर पूछे तो अस्सी बताइएगा। क्या बताइएगा? अनुच्छेद अस्सी बताइएगा। नियम पूछते तो आठ बताइएगा, ठीक है, कोई दिक्कत? समझ गए? आगे चलते हैं, चलते हैं आगे की ओर। आगे सवाल बनता है कि कुल भौगोलिक क्षेत्र के, याद रखिएगा कुल भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में वन आच्छादन के संदर्भ में द्विवार्षिक भारत वन रिपोर्ट जो है 2019 के के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है भारत के शीर्ष पांच राज्यों में से एक नहीं है? तो आपके ऑप्शन के हिसाब से इसको जवाब देना है नहीं में, ठीक है, कौन नहीं है ये बताना है। तो इसका option number A Madhya Pradesh जो है नहीं है, याद रखिएगा। तो मध्य प्रदेश जो है पांच राज्यों के शीर्ष में मौजूद नहीं है, याद रखिएगा, रिपोर्ट 2019 के अनुसार, ठीक है। चलेंगे आगे, सवाल बनता है चालीसवां प्रश्न की जवाब देंगे। चालीसवां प्रश्न क्या है? तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी और सरोगेसी बोर्ड के विशेषज्ञ विशेषज्ञ सदस्य के रूप में किससे नियुक्त किया गया है? बताइए किसे नियुक्त किया गया है ये बताइएगा, उनका नाम बताइएगा। तो उनका नाम है option number D doctor R G Patel को रखा गया है, याद रखिएगा। तो डॉक्टर आर जी प्रसाद को ये बताइएगा प्रसिद्ध स्त्री जो रोग होता है विशेषज्ञ और प्रसूति रोग जो विशेषज्ञ होते हैं डॉक्टर आर जी पटेल को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी और सरोगेसी बोर्ड के जो है सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है, याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर हो गए।
चलेंगे आगे सवाल है कि विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस अगर आपसे पूछे कि कब मनाया जाता है तो याद रखिएगा हर साल 2 अप्रैल को मनाया जाता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे वो सही है। चलिएगा 42 की अगर बात करते हैं तो तेलंगाना सरकार ने, याद रखिए तेलंगाना जो सरकार है, नगरपालिका प्रशासन और शहरी विकास मंत्रालय ने हैदराबाद और उसके आसपास कितने जल निकायों के कायाकल्प कायाकल्प किया, मतलब बदला, याद रखिएगा, और विकास के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया। तो याद रखिएगा उस कार्यक्रम का नाम है पचास, मतलब उस कार्यक्रम का नाम नहीं है, उस कार्यक्रम को जो शुरू किया गया वो पचास कार्यक्रम ऐसे हैं शुरू किया गया, याद रखिएगा, जल निकाय के लिए, याद रखिएगा कायाकल्प करने कर दिया है, याद रखिएगा पचास, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए फोर्टी थ्री की अगर बात करें, नासा में मून टू, याद रखिए मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, बताइएगा। तो नासा के मनु टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है ये बताइएगा। तो ये इसका इनका याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, अमित छत्री नाम है, याद रखेंगे। तो क्या नाम है? तो अमित छत्री नाम है, ये ध्यान रखिएगा। चलिएगा आगे चौवालीसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं, वार्षिक भारतीय श्रीलंका, वार्षिक भारतीय श्रीलंका द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिसका नाम है सिलिनेक्स, सिलिनेक्स बोल सकते हैं या S L I N X, याद रखिएगा। तो एस एल से श्रीलंका, I N से इंडिया, याद रखिएगा। 2023 का कौन सा संस्करण जो है कोलंबो श्रीलंका में आयोजित किया गया था? तो कौन सा संस्करण था ये पूछ रहा है। तो भारत श्रीलंका में अभ्यास हुआ है, समुद्री अभ्यास द्विपक्षीय, बताइएगा केमा जो है आयोजन किया गया था, याद रखिएगा कोलंबिया में। संस्करण का नाम पूछ रहा है, याद रखिएगा दसवां संस्करण किया गया था, टेंथ, याद रखिएगा टेंथ, ठीक है, क्लियर। आगे चलते हैं। चलिएगा पैंतालीसवां प्रश्न की अगर बात करते हैं तो दूसरा G twenty tourism working group T W G की बैठक किस शहर में वो मतलब शुरू हुई है? तो बताइएगा दूसरा जी जो G twenty tourism working group जो है टी डब्ल्यू जी की बैठक किस शहर में शुरू की गई? तो इस ऑप्शन के हिसाब से आपको बताना है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा सिलीगुड़ी, याद रखिएगा सिलीगुड़ी में जो है पश्चिम बंगाल में है सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग। सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग में एक से तीन अप्रैल, अगर यहाँ पे सिलीगुड़ी की जगह पे दार्जिलिंग भी रहता, सिलीगुड़ी दार्जिलिंग दोनों रहता, दोनों सही होगा, नहीं तो सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग, ठीक है, क्या है दार, दार्जिलिंग।
ठीक है, दार्जिलिंग, तो दार्जिलिंग को, दार्जिलिंग में भी अगर होता तो ये माना जाता है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन में दार्जिलिंग नहीं दिया है लेकिन सिलीगुड़ी दिया है, तो आंसर होगा सिलीगुड़ी, याद रखिएगा। ये एक अप्रैल से तीन अप्रैल 2023 में आयोजित की जाएगी, याद रखिएगा। की जाएगी मतलब किया जा चुका है, तेईस हो गया, खत्म, किया जा चुका है। चलेंगे छियालीसवां प्रश्न की अगर बात करें, रक्षा मंत्रालय ने देशों की रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने के लिए घरेलू उत्पादकों के साथ साथ लगभग फिफ्टी फोर हंड्रेड मतलब चौवन, देखिए चौवन सौ करोड़ रुपए की कुल लागत पर कितने अनुबंधनों पर हस्ताक्षर किए? कितने अनुबंधनों पर जो है हस्ताक्षर किए थे? तो देखिएगा इसका आंसर का जवाब आपको देना होगा। इस आंसर का जवाब आप बहुत अच्छे से दीजिएगा, तो बताइएगा कितने लोगों पे किए थे। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी तीन। कितने? तो याद रखिएगा तीन याद रखेंगे। कितने? तो याद रखिएगा तीन। चलिए फटाफट और खत्म करते हैं। नई दिल्ली में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना जो D D U G K Y के तहत कैप कैपी कैपिटव याद रखिएगा कैपिटव एम्प्लॉयर्स, याद रखिएगा एम्प्लॉयर्स, कैपिटव एम्प्लॉयर्स नामक एक अंगूठी पहल किसने शुरू की थी? तो एम्पॉल एम्पो एम्प्लॉयर्स, याद रखिएगा कैपिटल एम्प्लॉयर्स नामक एक अंगूठी पहल किसने की थी यह बताइएगा, उनका नाम बता सकते हैं। तो याद रखिएगा सैंतालीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा गिरिराज सिंह ने किया था, याद रखिएगा। कौन किए थे? तो गिरिराज सिंह ने किए थे, याद रखिएगा। चलिएगा अड़तालीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए। Solar energy corporation of India limited, याद रखिएगा एस ई सी आई, याद रखिएगा को खाली जगह सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज का दर्ज जो है इंटरप्राइजेज का दर्जा दिया गया। तो किसको दर्जा दिया गया है ये बताइएगा। आपके सामने 48 का आंसर का जवाब दीजिए तो उसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा मिनी मिंत्रा, याद रखिएगा मिनी मिनी रत्न, याद रखिएगा मिनी रत्न कैटेगरी प्रथम को दिया गया, याद रखिएगा। तो मिनी रत्न रत्ना याद रखिएगा कैटेगरी प्रथम को दिया गया है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे। चलेंगे उनचासवां प्रश्न की ओर चलेंगे। उनचासवां प्रश्न है, दस दिवसीय सांस्कृतिक उत्सव सौराष्ट्र तमिल संघ जो है किस राज्य में शुरू हुआ? तो याद रखिएगा अगर दस दिवसीय जो सांस्कृतिक उत्सव होता है सौराष्ट्र तमिल संगम, याद रखिए संगम किस राज्य में शुरू हुआ? तो सर क्या होगा? गुजरात होगा, याद रखिएगा। देखिए कम्बम, कम्बम पन्नीर, पन्नीर थ्रचाई जिसे कम्बम अंगूर के नाम से भी जाना जाता है, जो भौगोलिक संकेत, भौगोलिक संकेत जी आई टैग याद रखिएगा टैग मिला है। कुंबू, कुंबुम अंगूर किस राज्य में जो है स्थित है? कुंबुम जो है या कम्बम को अंगूर कहते हैं, याद रखिएगा। तो कुंबुम पनीर थरचाई, तो कुंबुम पनीर थरचाई जो है ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा तमिलनाडु। जो ऑप्शन नंबर बी दिए है पचासवां प्रश्न का वो दिए हैं सही जवाब दिए ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु, याद रखेंगे।
चलेगा 51 की अगर बात करते हैं तो 51 की अगर बात करें तो भारत का सबसे नया नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? तो अगर आपसे पूछे नया तरह से पूछ रहा है तो ये बताइएगा। 51 की अगर बात करें तो याद रखिएगा 51 की अगर बात करें तो बताइएगा इसका आंसर का जवाब, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे। ठीक है, कुंडनकुलम। ठीक है, आपका 51 का आंसर का जवाब होगा कुंडनकुलम, तमिलनाडु में पड़ता है, याद रखिएगा। ठीक है, तिरुनेलवेली जिला में पड़ता है कुंडलकुलम, याद रखेंगे। आगे सवाल बनता है, चलिए आगे सवाल है मीथेन का प्रतीक क्या है? मीथेन का प्रतीक अगर पूछे तो आप जानते हैं सी एच फोर है, याद रखिएगा। क्या है मीथेन का प्रतीक अगर आपसे पूछे तो 52 का याद रखिएगा सी एच फोर है, याद रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। तो 52 की अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर डी है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं,
फटाफट चलते हैं मेरे दोस्त, नहीं तो बहुत टाइम लग जाएंगे, है ना। तो चलिए पहला क्वेश्चन की ओर चलते हैं, मतलब 53 क्वेश्चन की ओर। केल्विन पैमाने पर पानी का हिमांक क्या है? तो अगर पूछेगा केल्विन पैमाने पर, अगर केल्विन के हिसाब से अगर नापते हैं तो पानी का हिमांक जो होता है क्या होगा, बता सकते हैं आप? तो बहुत अच्छे से बता सकते हैं, वो होता है आप याद रखिएगा दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव केल्विन होता है, याद रखिएगा। ठीक है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, आगे सवाल बनता है 54 की अगर बात करते हैं तो कोशिका की खोज किसने की थी? अगर कोशिका की खोज की अगर बात करते हैं तो याद रखिएगा ये है option number B Robert Hooke है, याद रखिएगा option number B Robert Hooke है। आगे सवाल बनता है 55 की अगर बात करते हैं निम्न में से किस अंग की व्याधियों, याद रखिएगा निम्न में से किस अंग की व्याधियों की निंदा के लिए ईसीजी, याद रखिएगा ईसीजी परीक्षण किया जाता है। ईसीजी परीक्षण का देखिए क्या नाम है, इलेक्ट्रो एंसे एंसे एंसेफेलोग्राम, याद रखिएगा इलेक्ट्रो एंसेफेलोग्राम बोलते हैं, याद रखिएगा परीक्षण किया जाता है। तो किसका किया जाता है, ईईजी से। ईईजी से बताइएगा क्या किया जाता है, तो आप जानते हैं उसको हम लोग क्या करते हैं, टेस्ट किससे करते हैं, तो मस्तिष्क की गतिविधियों को करते हैं, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर याद रखिएगा ए जो लगाएं वो सही लगाएं। सिक्स की अगर बात करते हैं तो फा-, फास्फोरस, याद रखिएगा फास्फोरस का परमाणुकता क्या है, एटॉमिक जो होता है, एटॉमिक जो होता है क्या है बताइएगा। तो याद रखिएगा इसका होता है ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे 56 का ऑप्शन नंबर बी। उसका क्या होता है कि परमाणु संख्या अगर आपसे पूछते हैं तो 15 होगा। ठीक है, परमाणु संख्या और संकेत बी से करते हैं फास्फोरस को, आप जानते हैं। ठीक है, ये डिटेल बता दिए। ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर है, चतुष् परमाणु परमाणुक है, याद रखिएगा। ठीक है, चतुष् परमाणुक है, याद रखिएगा। चलेंगे आगे की ओर। और हाँ मेरे दोस्त, इंग्लिश में नहीं देता है ये आंसर का बुक मैंने देखा है, तो इंग्लिश में लेना पड़ेगा स्पेशली, तो अगर होता है तो कर देता हूँ, लेकिन इंग्लिश और हिंदी मिक्स नहीं देता है, इसीलिए नहीं कर पाता हूँ, समझ गए, हिंदी में ही देता है इसलिए, ठीक है। श्वसन नली याद रखिएगा इनमें से किस मानव तंत्र का एक भाग है? तो श्वसन नली जो है इस इन इसमें से इनमें से किस मानव तंत्र का एक भाग है बताइएगा। तो याद रखिएगा वो है ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा श्वसन तंत्र। क्या है? ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे, श्वसन तंत्र है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं 58 की अगर बात करते हैं, 58 की निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि जो है इंसुलिन हार्मोन का उत्पादन करती है? तो बताइएगा निम्न में से कौन सी ऐसी ग्रंथि है इंसुलिन जो है हार्मोन्स का उत्पादन करती है। इस ऑप्शन के हिसाब से आपको बताना है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा अग्नाशय है, पैनक्रीज, पैनक्रेज है, याद रखिएगा पैनक्रियाज बोलते हैं इसको, ठीक है। चलेगा 59 की अगर बात करते हैं, 59 की, तो निम्न में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग है? तो कौन सी ऐसी है जो कि विद्युत चुंबकीय तरंग है ये बताइएगा। तो इसका आंसर का जवाब आपको देना होगा। तो इसका आंसर का जवाब याद रखिएगा क्या दीजिएगा मेरे दोस्त, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, एक्स किरणें दीजिएगा, याद रखेंगे। क्या दीजिएगा? एक्स किरणें दीजिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे 60 की अगर बात करते हैं, 60 की अगर बात करते हैं मेरे दोस्त, ठीक है, एक मिनट मेरे दोस्त यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्या बताया मैंने, श्वसन तंत्र बताया ना, फिफ्टी से फिफ्टी सेवन का श्वसन तंत्र बताया, हाँ एकदम सही बताया, नहीं हमें लगा कि थोड़ा कंफ्यूज हो गए। चलिए ऑप्शन नंबर डी है 59 का, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। चलेंगे 50 आगे 60 का चलेंगे। दम, दम्मा जो होता है, दम्मा मानव अस्थमा जिसे कहते हैं, अस्थमा, अस्थमा जो होता है मानव शरीर के बताइएगा विकार है। तो दम्मा जो है मानव शरीर का विकार है, किसका विकार है ये बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, श्वसन तंत्र का एक तरह से जो है विकार है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे लाई डिटेक्टर, देखिएगा लाई डिटेक्टर उपकरण को बताइएगा रूप में जाना जाता है। तो लाई जो डिटेक्टर है उपकरण को रूप में जाना जाता है, तो किस रूप में जाना जाता है ये बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, पॉलीग्राफ के रूप में जाना जाता है, ये ध्यान रखिएगा। आगे की ओर चलेंगे, आगे सवाल बनता है, देखिए इसके बारे में थोड़ा सा नीचे डिटेल दे दिया है, चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। आगे सवाल बनता है कि माइक्रोसॉफ्ट, याद रखिएगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में याद रखिएगा वर्कबुक का एक संघर्ष जो है संग्रह होता है, संघर्ष नहीं संग्रह होता है, क्या होता है ये चार ऑप्शन के हिसाब से इसका डिटेल भी दिया हुआ है, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा 62 की अगर बात करेंगे तो मिसप्रिंट हो गया एक तरह से, देना था कहाँ दे दिया यहाँ पे, ठीक है। तो 62 की अगर बात करते हैं तो याद रखिएगा 62 में ऑप्शन नंबर थ्री याद रखिएगा वर्कशीट होता है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है, चलेगा आगे चलते हैं। थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? तो थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व जो है आवश्यक है ये बताएंगे। 63 की अगर बात करें तो आयोडीन की याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, जानते हैं आप। 64 की अगर बात करते हैं, थोड़ा सा नीचे कर दूँ, 64 की अगर बात करते हैं प्रोटियम, याद रखिएगा प्रोटियम, याद रखिए प्रोटियम में कितने न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं, प्रोटियम में कितने न्यूट्रॉन जो है मौजूद होते हैं ये बताइएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी जीरो होते हैं, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी जीरो होते हैं, याद रखिएगा। आगे चलेंगे 65 की अगर बात करते हैं, 65 में कि वायु में मौजूद निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जो है चांदी की वस्तुओं को काला कर देता है जब वह वायु के संपर्क में आता है। तो चलिएगा बताइएगा 65 की अगर बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर बी गंधक, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी गंधक मेरे दोस्त। चलेंगे चारों ऑप्शन का डिटेल मैं समझा सकता हूँ या जो आंसर है उसका एक्स्ट्रा नॉलेज दे सकता, लेकिन अभी लेट हो रहा है मेरे दोस्त तो फटाफट करते हैं, है ना, क्योंकि ये सब तो एक्स्ट्रा जो साइंस का पढ़ाता हूँ उस पर तो मिल जाता ही है ना। 66 की अगर बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा यह निर्धारित करता है कि रासायनिक अभिक्रिया नहीं है, तो बताइएगा रासायनिक अभिक्रिया नहीं है ये बताइएगा। छियासठवां प्रश्न की अगर बात करें तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए आकार में परिवर्तन याद रखिएगा। चलेंगे आकार में परिवर्तन याद रखेंगे। चलेंगे 67 की अगर बात करते हैं तो परमाणु ऊर्जा अधिनियम याद रखिएगा खाली जगह नाभिकीय शक्ति उत्पादन के निजी नियंत्रण को प्रतिबंधित करता है, तो प्रतिबंधित करता है तो कैसे करता है ये बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा उन्नीस सौ बासठ, याद रखिएगा परमाणु ऊर्जा अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के तहत अगर देखा जाए तो नाभिकीय शक्ति उत्पादन में निजी नियंत्रण का को प्रतिबंधित करता है, ठीक है, याद रखिएगा परमाणु ऊर्जा। चलेंगे 68 की अगर बात करते हैं तो निम्न में से कौन सा एक कंप्यूटर के संदर्भ में आउटपुट डिवाइस है बताइएगा। 68 की अगर बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर डी पुलेटर जो है ये आउटपुट डिवाइस है, याद रखिएगा। चलेंगे आगे की ओर 69 की अगर बात करते हैं, 69 की अगर बात करते हैं, देखिए कंप्यूटर का जो है मैं करवा दूंगा स्पेशली जब एग्जाम से कुछ देर पहले या कभी-कभी छोटा-छोटा क्लिप कर दूंगा। और विविध प्रश्न के लिए एक सर हैं आ रहे हैं, वो हमेशा विविध प्रश्न का लूसेंट का विविध प्रश्न जितना भी है वो खत्म करवा देंगे, पुस्तक से लेके जो भी है वो सारा करवाएंगे और तीस-तीस क्वेश्चन करके होगा, तो आप चाहें देख सकते हैं, वो स्पेशली यूपी पुलिस के लिए करवाने आ रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा। इनमें से किस प्रकार के अंगों की बुनियादी संरचना एवं उत्पत्ति उत्पत्ति समान होती है किंतु उनके कार्य भिन्न होते हैं, बताइएगा। 69 के आंसर का जवाब दीजिएगा ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा समजात होता है, याद रखिएगा। क्या होता है? समजात होता है, ये ध्यान रखिएगा। सत्तर प्रश्न की अगर बात करें तो लैंगिक प्रजननशील प्राणियों में समान गुण के वंशागुणों याद रखिएगा में कितना प्रतिरूप मौजूद होते हैं, मतलब लैंगिक लैंगिक जो होता है प्रजननशील प्राणियों में समान गुण के अगर समान गुण की अगर बात करें उसमें वंशागुणों में कितना प्रतिरूप होता है बताइएगा, प्रतिरूप मौजूद होते हैं, कितने रूप में मौजूद होते हैं ये पूछ रहा है, जेनेटिक रूप से याद रखिएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी दो, कितने तो दो होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बारे में एक्स्ट्रा बता दूंगा बाद में मेरे दोस्त, अभी लेट होने के कारण फास्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किस वर्ष में किया गया? तो वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार जो है किस वर्ष किया गया ये बताइएगा। तो इसका आंसर उन्नीस सौ नवासी लगाइएगा, याद रखिएगा। तो वर्ल्ड वेब का आविष्कार किस वर्ष किया गया? तो उन्नीस सौ याद रखिएगा नवासी में किया गया, ये ध्यान रखेंगे। पाइक, देखिए यहाँ पे देखिए पाइक, पाइक नृत्य है, याद रखिएगा पाइक जो है नृत्य है, ये किस भारतीय राज्य से संबंधित है? तो पाइक जो नृत्य होता है वो बताइएगा, वो बताइएगा भारत के कौन से राज्य से संबंधित है, ये बताएंगे। तो याद रखिएगा इसका ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा उड़ीसा, बिना सोचे उड़ीसा लगा दीजिएगा, ये ध्यान रखिएगा। और भी राज्यों में पाइक है लेकिन उड़ीसा के लिए ज़्यादा फेमस है, युद्ध संबंधित ये नृत्य होता है, याद रखेंगे। आगे सम, आगे सवाल बनता है 73 की अगर बात करते हैं, भारत के निम्नलिखित में से किस एनजीओ को 2019 के लिए संयुक्त राष्ट्र के इक्वेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इक्वेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी से किया गया, याद रखिएगा डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी से किया गया, ये ध्यान रखिएगा। आगे बाद में बता दूंगा। आगे चलते हैं, पाकिस्तान नाम किस वर्ष गढ़ा गया? तो पाकिस्तान का नामकरण जो है आप बताए, अगर पूछेगा कोई भी तो आप याद रखिएगा, ये बताइएगा 1933 में, याद रखिएगा 1933 में बताइएगा, 1933 में किया गया, याद रखिएगा। तो पाकिस्तान शब्द का जन्म जो है सन 1933 में हुआ था, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में हुआ था, याद रखिएगा। छात्र जो है चौधरी रहमत अली द्वारा ये पाकिस्तान रूप दिया गया, याद रखिएगा। चौधरी क्या नाम है, रहमत अली द्वारा ये पाकिस्तान का नामकरण हुआ, याद रखिएगा, और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में हुआ था, याद रखिएगा 1933 में। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे। आगे पचहत्तरवां प्रश्न की अगर बात करते हैं तो भारत के संविधान का मसौदा तैयार करने, याद रखिएगा भारतीय संविधान का मसौदा जो तैयार करने के लिए संविधान सभा ने बताइएगा मसौदा समिति का गठन कब किया, मतलब किया गया था, तो कब किया गया था ये सवाल बनता है। तो 29 अगस्त 1947 को ये समिति गठन हुई थी। तो कब हुई थी? तो उन्नीस, उनतीस अगस्त याद रखिएगा 1947 को बोलते हैं। तो 29 अगस्त 1947 को याद रखिएगा, उन्हें उनचास मत कर दीजिएगा, पचास नहीं, अड़तालीस नहीं, उन सैंतालीस कीजिएगा। 29 अगस्त 1947 को ये बनने के लिए जो है गठित किया गया था मसौदा समिति, याद रखिएगा। अगर चलते हैं 76 की अगर बात करते हैं तो महात्मा गांधी ने किस पुस्तक में लिखा है कि भारत जो है, भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों द्वारा किए गए विस्तृत सहयोग का परिणाम था, मतलब जो मदद करते थे उसके कारण ये ब्रिटिश जो है हम लोग पे कब्जा कर लिया। तो कौन से पुस्तक में लिखे हैं ये, ये बताइएगा महात्मा गांधी। तो याद रखिएगा ये है option number B Hind Swaraj में लिखे हैं, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे कि हिंद स्वराज में लिखे हैं महात्मा गांधी कि क्या लिखे थे कि जो ब्रिटिश सरकार था, ब्रिटिश शासन का जो बढ़ाना विस्तृत हुआ वो कारण था कि हम लोग के सहयोग के कारण हम लोग का परिणाम है, याद रखेंगे, मतलब हम लोग का कर्म ही और क्या। आगे चलेंगे 77 की अगर बात करते हैं, दिसंबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार केंद्रीय मंत्रिमंडल में संसदीय मामलों में मामलों के केंद्रीय मंत्री कौन थे? तो अगर आप पूछे दिसंबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार केंद्रीय मंत्रिमंडल में संसदीय मामलों के केंद्रीय मंत्री कौन थे ये बताइएगा 2020 के हिसाब से। तो याद रखिएगा option number A Pralhad Joshi थे, याद रखेंगे। क्या थे? प्रहलाद जोशी हैं, याद रखिएगा। चलेंगे आगे की ओर, 78 की अगर बात करते हैं, 78 की अगर बात करते हैं तो चलिए 78 की बात करते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है विषाणु जनित रोग है? विषाणु जनित रोग नहीं है। यहाँ पे देखिए कंफ्यूजन यहाँ हो जाता। देखिए अभी हम जस्ट पढ़ते हुए चल गए कि विषाणु जनित रोग है, अब नहीं पूछ रहा है तो कौन नहीं है विषाणु जनित रोग, तो बता सकते हैं विषाणु मतलब वायरस, तो कौन नहीं है? तो हैजा एक जनित जल जनित रोग है, नहीं कि विषाणु है, याद रखिएगा। तो हैजा एक जल जनित रोग है, याद रखेंगे, लेकिन डेंगू, जुकाम, एड्स ये सब जो है वायरस है, याद रखिएगा। चलेंगे आगे बढ़ते हैं। सेवेंटी नाइन की अगर बात करते हैं, 1946 में ब्रिटिश सरकार द्वारा एक कैबिनेट मिशन द्वारा, अ, मिशन भारत भेजा गया था, जिसमें सदस्य कितने थे? तो देखिए भारत जब भेजा गया था ना, तो याद रखिएगा ये 24 मार्च को भेजा गया था, ये भूलिएगा मत, 24 मार्च 1946 को भारत आया था, याद रखिएगा। लेकिन इसकी घोषणा अगर पूछा जाए कि कैबिनेट मिशन की घोषणा कब हुई थी, तो 46 में तो हुआ था, लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस फरवरी को हुआ था। तो 19 फरवरी याद रखिएगा, फरवरी 1946 को हुआ था घोषणा। और भारत कब आया तो 24 मार्च 1946 को भारत भेजा गया था, याद रखिएगा। लेकिन इसके कितने सदस्य थे, तो याद रखिएगा अगर देखा जाए तो सदस्य की अगर बात करते हैं तो 3 ही सदस्य थे, याद रखिएगा, ठीक है। तो सदस्य अगर पूछे तो 3 सदस्य शामिल थे, याद रखिएगा। चलेगा 80 प्रश्न की अगर बात करते हैं तो गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के समय में बताइएगा कितने के समय का जो है पश्चात अंतराल होता है, टाइम लैप होता है, कितना अंतराल होता है ये पूछ रहा है। तो अस्सी प्रश्न की अगर बात करें तो दो घंटे का अंतराल होता है गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के बीच का समय, याद रखिएगा। आगे चलेंगे 81 की अगर बात करते हैं तो 81 में देखिए थोड़ा सा स्मॉल कर देता हूँ, है ना। 81 में क्या क्वेश्चन है, सवाल करते हैं। तो 81 में है कि भारतीय संविधान के संबंध में निम्न से कौन सा कथन जो है सत्य है, सत्य बताना है। तो इस ऑप्शन को आप आराम से पढ़ेंगे और आराम से इसे टिक आउट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा आपको थोड़ा सा ऊपर और कर देता हूँ, है ना, तो आपको स्पष्ट दिखेगा, है ना। ओहो, एक मिनट, आप आंसर का जवाब दीजिएगा तब तक, है ना। तो इसका आंसर का जवाब देखिए आपके सामने 81 का आंसर का जवाब दीजिए कि कौन सा कथन सत्य है। तो 81 के अगर बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर बी जो है याद रखिएगा सही है। मौलिक अधिकार न्यायसंगत होता है जबकि राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है गैर न्यायसंगत है, मतलब ये राज्य के अंदर आता है, नहीं कि हम लोग के लिए आता है, पब्लिक के लिए आता है, याद रखिएगा। चलेंगे 82 की अगर बात करते हैं, 82 की अगर बात करते हैं 82 की, तो आरबीआई द्वारा आवासीय वित्त प्रतिभूतिकरण बाजार के विकास हेतु गठित समिति का अध्यक्ष कौन है? तो गठित समिति के अगर अध्यक्ष की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी हर्षवर्धन है, याद रखिएगा। कौन है? हर्षवर्धन जी हैं, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे इंटरनेट में, याद रखिएगा इंटरनेट में खाली जगह का उपयोग किया जाता है। तो इंटरनेट में अगर बात करें कि इंटरनेट में जो है खाली जगह बताइएगा उपयोग किया जाता है, क्या किया जाता है, तो इसका याद रखिएगा पैकेट स्विचिंग का उपयोग करते हैं इंटरनेट के लिए, याद रखेंगे। आगे चलेंगे 84 की अगर बात करते हैं, 84 क्वेश्चन की संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना बताइएगा खाली जगह देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र चार्ट पर हस्ताक्षर के माध्यम से की गई थी। मतलब कितने सदस्य की जो है, जो है द्वारा जो है क्या किया गया था, हस्ताक्षर किया गया था, उस अनुसार आपको बताना है, सदस्य के नाम बताने हैं। तो याद रखिएगा 84 की अगर बात करते हैं तो याद रखिएगा उस समय 50 देशों द्वारा जो है संयुक्त राष्ट्र चार्ट पर हस्ताक्षर किया गया था। तो याद रखिएगा 50, ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे, ठीक है। और अब जो वर्तमान में अगर देखा जाए तो एक सौ तिरानवे सदस्य हैं मेरे दोस्त, कितने हैं, एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। इसकी अगर स्थापना की अगर बात करते हैं राष्ट्र, राष्ट्र संघ की, तो 24 अक्टूबर याद रखेंगे, 24 अक्टूबर 1945 को याद रखेंगे, मतलब 1945 याद रखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और डिटेल बाद में बताएंगे मेरे दोस्त, चलते हैं आगे की ओर, बहुत सारे सेट प्रैक्टिस में आते रहेंगे तो होता रहेगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं। भीमबेटका की गुफाओं की खोज कब हुई थी? तो भीमबेटका की गुफाओं की अगर खोज की बात करते हैं तो कब हुई थी ये बताइएगा। तो भीमबेटका की गुफाओं की खोज अगर पूछते हैं आपसे तो याद रखिएगा 1957 से लेके, याद रखेंगे 1957 से लेके 1958 में था। तो जो ऑप्शन नंबर बी लगाएंगे वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा। तो भीमबेटका जो है वर्तमान में कहाँ है आप बता सकते हैं, तो आपके लिए ये प्रश्न है, बताइएगा, ठीक है, बता सकते हैं तो बताइएगा। और भीमबेटका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं पढ़ा चुका हूँ, याद रखिएगा, ठीक है। चलेंगे, ऐसे भोपाल में है, भोपाल अब कहाँ है ये बताइए, आपके लिए ये कमेंट बॉक्स में कमेंट रखेंगे। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, नमस्कार, धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर मेरे दोस्त।